नमस्कार, आज के एक और नए स्पेशल वीडियो Quiz test में हम आपसे पूछेंगे gk जीएस के 50 ऐसे सवालों को जो अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आप इस वीडियो Quiz test को ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, कोलेरू झील भारत के किस राज्य में स्थित है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। ये सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। कोलेरू झील भारत के किस राज्य में स्थित है? सही answer हो जाएगा option number B, Andhra Pradesh. Question number 2, Chauri Chaura कांड के समय वायसराय कौन था? सवाल बहुत अच्छे हैं। चौरी चौरा कांड के समय वायसराय कौन था? सही answer हो जाएगा option number B, Lord Reading. और ये चौरी चौरा कांड कब हुआ था? 1922 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 3, नौजवान भारत सभा के प्रथम महासचिव कौन थे? नौजवान भारत सभा के प्रथम महासचिव कौन थे? सही answer हो जाएगा option number B, Bhagat Singh ji. Question number 4, Bharat की यात्रा पर आने वाला प्रथम अंग्रेज सम्राट कौन था? भारत की यात्रा पर आने वाला प्रथम अंग्रेज सम्राट कौन था? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जॉर्ज पंचम। क्वेश्चन नंबर 5 है, दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा क्या थी? दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा क्या थी? सही answer हो जाएगा option number B, Farsi. Question number 6, Gujarat में खेड़ा के किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? यह सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। गुजरात में खेड़ा के किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? answer हो जाएगा option number C, Mahatma Gandhi ने। आगे सवाल है, असहयोग आंदोलन का अनुमोदन कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया? सवाल यही था। क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए। असहयोग आंदोलन का अनुमोदन कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन 1920 ईस्वी में किया गया। सवाल यह भी हो सकता है असहयोग आंदोलन कब हुआ, तो answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1920 ईस्वी में। ओके, असहयोग आंदोलन कब हुआ? 1920 ईस्वी में। आगे सवाल है, अलेपी बंदरगाह भारत के किस राज्य में स्थित है? अलेपी बंदरगाह भारत के किस राज्य में स्थित है? सही answer हो जाएगा option number B Kerala. Question number nine है, विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी किस नदी को कहा जाता है? विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी किस नदी को कहा जाता है? चाइनीज नदी को। सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हवांगहो नदी, जो कि चाइनीज नदी है। क्वेश्चन नंबर टेन, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद के द्वारा लगाया जाता है? राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद के द्वारा लगाया जाता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद इकसठ के अनुसार। आगे सवाल है, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पर वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, एशिया विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये सवाल भी हाल ही के एग्जाम में आया था। एशिया विकास बैंक का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? answer हो जाएगा option number A Manila Philippines में है। और ये भी सवाल आया था, एशिया विकास बैंक की स्थापना कब हुआ था? एशिया विकास बैंक की स्थापना कब हुआ था? राइट answer हो जाएगा उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। एशिया विकास बैंक की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में, और इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ थे? मनीला फिलीपींस। ओके, कहाँ थे मीन्स हैं। आगे सवाल है, गौतम बुद्ध द्वारा ज्ञान प्राप्ति की घटना क्या कहलाती है? गौतम बुद्ध द्वारा ज्ञान प्राप्ति की घटना क्या कहलाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी संबोधि। महात्मा गौतम बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति की घटना को संबोधि कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? लॉलीपॉप सवाल है, मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 206। क्वेश्चन नंबर चौदह, पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कांचीपुरम में। पल्लवों की राजधानी कांचीपुरम में थी। आगे सवाल है, नागरहोल नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? यह सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। नागरहोल नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है?
सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर सोलह, गुप्त संवत की स्थापना किसने की थी? गुप्त संवत की स्थापना किसने की थी? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चंद्रगुप्त प्रथम ने। गुप्त संवत की स्थापना चंद्रगुप्त प्रथम ने किया था। आगे सवाल है, यूरोप का अखाड़ा किस देश को कहा जाता है? यूरोप का अखाड़ा किस देश को कहा जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बेल्जियम को। क्वेश्चन नंबर अठारह, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने बंगाल विभाजन किस वर्ष निरस्त मतलब रद्द कर दिया? क्वेश्चन एक बार फिर से, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने बंगाल विभाजन कब रद्द किया? ये भी सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था, इंपॉर्टेंट है, आपको answer पता होना चाहिए। answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1911 ईस्वी में लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया। आगे सवाल है, कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? यह भी सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, आपके एग्जाम में आ जाते हैं। कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सूरत अधिवेशन 1907 ईस्वी में। आगे सवाल है, रूस का राष्ट्रीय खेल क्या है? रूस का राष्ट्रीय खेल क्या है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शतरंज। आगे सवाल है, नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किस वर्ष किया था? नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किस वर्ष किया था? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। आगे सवाल है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? यह भी सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, 11 जुलाई को। आगे सवाल है, वुड डिस्पैच को किसने लागू किया था? ये शिक्षा से संबंधित था। वुड डिस्पैच को किसने लागू किया था? सही answer हो जाएगा option number A, Lord Dalhousie ने लागू किया था। आगे सवाल है, भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल कौन है? भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल कौन है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भूपेन हजारिका सेतु। आगे सवाल है, रेल बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग कर दिया गया? रेल बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग कर दिया गया? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1924-25 ईस्वी में। और आपको बता दें कि आज हमने आपके लिए Telegram Channel को क्रिएट कर दिए हैं। आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पे क्लिक करके उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां आपको हम बहुत ही अच्छे लेवल के स्टडी नोट्स मटेरियल्स को उपलब्ध कराएंगे, जिससे आपका ज्ञान बढ़ेगा, आगे और भी अच्छा कर सकेंगे। तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे सवाल है, सात टापुओं का नगर किसे कहा जाता है? सात टापुओं का नगर किसे कहा जाता है? सही answer हो जाएगा option number A Mumbai. Mumbai को कहा जाता है। आगे सवाल है, भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा है? बहुत लॉलीपॉप सवाल है, ऐसा भी सवाल आपके एग्जाम में आ जाते हैं, इग्नोर नहीं कर सकते आप। answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राजस्थान, और जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश। आगे सवाल है, फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड। आगे सवाल है, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्रधानमंत्री। आगे सवाल है, भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुआ? ये भी सवाल आया था, भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुआ? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। आगे सवाल है, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किस वर्ष लागू की गई? राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किस वर्ष लागू की गई? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1999 ईस्वी में। आगे सवाल है, केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? सवाल पे ध्यान दीजिए, केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र है। ओके, तो answer हो जाएगा option number C Coimbatore Tamil Nadu में स्थित है। आगे सवाल है, यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में अच्छा करने के लिए दिया जाता है? answer हो जाएगा यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी विज्ञान के क्षेत्र में। आगे सवाल है, मदर टेरेसा को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया? मदर टेरेसा को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1980 ईस्वी में। आगे सवाल है, कितने डिग्री सेल्सियस को परम शून्य तापमान कहा जाता है? कितने डिग्री सेल्सियस को परम शून्य तापमान कहा जाता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस को। आगे प्रश्न है, सारनाथ में किस शासक का स्तंभ है? सारनाथ में किस शासक का स्तंभ है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अशोक का। आगे सवाल है, भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? answer हो जाएगा option number C Muhammad bin Qasim. इसने 712 ईस्वी में आक्रमण किया था। आगे सवाल है, विटामिन की खोज किसने की? विटामिन की खोज किसने की? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फंक ने। आगे सवाल है, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उपराष्ट्रपति। आगे सवाल है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सही answer हो जाएगा option number D Subhash Chandra Bose ने। और दिल्ली अभी दूर है का नारा किसने दिया था? कहा था कि दिल्ली अभी दूर है, अलाउद्दीन ओलिया ने दिया था, निजामुद्दीन ओलिया ने दिया था। ध्यान रखिएगा, निजामुद्दीन ओलिया ने दिया था, दिल्ली अभी दूर है। आगे सवाल है, स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया? बहुत अच्छे सवाल हैं। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया? answer होगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। आगे सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? answer होगा ऑप्शन नंबर सी नौ वर्षों का। आगे सवाल है, सार्वजनिक क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? सार्वजनिक क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? answer होगा option number B State Bank of India यानी कि एसबीआई। आगे सवाल है, मंदिर निर्माण कला का जन्म किस काल में हुआ था?
मंदिर निर्माण कला का जन्म किस काल में हुआ था? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, गुप्त काल। आगे सवाल है, गुर्दे की क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? गुर्दे की क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नेफ्रॉन। आगे सवाल है, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? भारत का सेंट्रल बैंक कौन सा है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आरबीआई, भारतीय रिजर्व बैंक। आगे सवाल है, शरीर में पित्त का स्राव किस ग्रंथि से होता है? ये सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। शरीर में पित्त का स्राव किस ग्रंथि से होता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यकृत। आगे सवाल है, विश्व में प्राकृतिक हीरा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में प्राकृतिक हीरा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, दक्षिण अफ्रीका। आगे सवाल है, राज्यसभा का विघटन कब होता है? राज्यसभा का विघटन कब होता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कभी नहीं। आगे सवाल है, गौतम बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कहाँ हुआ? गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? यूपी में हुई थी। answer हो जाएगा गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, कुशीनगर में। आगे सवाल है, मधुशाला के रचयिता कौन है? ये सवाल पिछले क्लास के क्यू फॉर you में पूछे गए थे और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिए थे। आप सभी को कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राइट answer है option number B, Harivansh Rai Bachchan. तो आपके लिए एक सवाल है और आपको फिर से याद करवा दे कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे Telegram Channel को आज ही क्रिएट मतलब ओपन करा गया है, आप लिंक पे क्लिक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जहाँ पे आपको बहुत इम्पोर्टेंट नोट्स को उपलब्ध कराया जाएगा, जिसे आप रेगुलर होकर बहुत फ़ायदे उठा सकते हैं। आपके लिए सवाल क्या है, कौन से विटामिन जल में घुलनशील है? यदि आप राइट answer बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहीं पे लिख देना है क्यू फॉर you और इसके राइट answer. तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, और आपने पिछले वीडियो को नहीं देखे थे तो अभी देख लीजिए। जय हिंद, जय भारत।